आजरेने प्राच्यार्य महदया, एक्टम मैडम, अध्यापगण, एवं मेरे प्रिय साथियों आज मैं साइसनिता कक्षा पांच्विय आपके समख्य अपने दादा दादी के बारे में कुछ पंक्तियां कहना चाहती हूं मैं उनके प्यार और दुलार के लिए उनका धन्यवार करना चाहती हूं मैं भगवान की आभारी हूं कि मुझे दादा दादी और नानानी का प्यार मिला वे अमारे सुख दुख में हमेशा अमारे साथ खड़े होते हैं दादा दादी बच्चों में अच्छी आदतों और नैतिक मुल्यों का विकाश करते हैं उनका संस्कार हमारे लिए बहुत महत्वपुन है दादा दादी का प्यार बहुत ही स्नेहपुन वबेमिसाल होता है दादा दादी के त्वारा सिखाई गई बाते किसी भी किताब वा पुस्तक में या कक्षा में पन्ने से प्राप नहीं हो सकती है दादा दादी परिवार में मुख्य वा मजबूर जड़ के रूप में जाने जाते हैं वे उनके अनुभव वा समझ की वज़े से नई पीडियों को आगे बते में मदद करते हैं वे निश्वात रुप से अपने पोता-पोती वा बच्चों की सेवा करते हैं और उने एक बहतर इंसान बनाते हैं अपनी दादादी वा नानानी के सम्मान में कुछ कविता की पंतिया मैं प्रस्तित करना चाहती हूं जो इस्तकार है अपनी बाहों के जुले में जुलाया हमको अपनी आशु चुपाकर हसाया हमको कभी दद ना देना उन हस्तियों को भगवान ने ग्रैंपैरंज बनाया जिनको धन्यवाद